Hello Dosto, तो आज हम बात करने वाले हैं 2022 में रिलीज हुई साइकोलॉजिकल हॉरर मूवी Smile के बारे में। और इस मूवी के डायरेक्टर है पार्कर फिन और इसमें मुख्य भूमिका में है Sosie Bacon, Kyle Gallner, Jessie T Usher इत्यादि। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आपको और भी मूवीज़ के बारे में जानना है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर और भी वीडियो देख सकते हैं। तो अब इसकी कहानी के बारे में बात करते हैं। कहानी की शुरुआत में हमें डॉक्टर रोज कार्टर को दिखाया जाता है, जो एक पागल खाने में डॉक्टर है और जिनका रोल सूजी बेकन ने निभाया है। और बीच बीच में उन्हें अपनी माँ के डरावने सपने आते हैं, क्योंकि वो जब 10 साल की थी तब उनकी माँ ने उनके सामने ही आत्महत्या कर ली थी। तो हॉस्पिटल में कार नाम का एक मरीज है जिसकी हालत बहुत ही खराब है और वो सब मरेंगे ऐसा बड़बड़ा रहा है। तभी हॉस्पिटल में लोरा नामक एक पेशेंट आती है। वो बहुत ही डरी हुई है क्योंकि उसने कई दिनों पहले अपने प्रोफेसर को आत्महत्या करते हुए देख लिया था और तब से अब उसे मुस्कुराते हुए लोगों का रूप दिखता है और उसके मुताबिक वो अब मरने वाली है। और वो मुस्कुराती है और अपना गला काट कर खुद को मार देती है। फिर शाम को रोज घर आती है और वह इस हादसे से घबराई हुई है और उसे अब लोरा की छवि दिखाई देने लगी है। लेकिन उस रात उसका मंगेतर ट्रेवर, जिसका रोल जेसी टी यूशर ने निभाया है, वह उसे संभाल लेता है। फिर वो दोनों रोज की बहन और उनके पति के साथ डिनर करते हैं और उसमें उसकी बहन उनका पुराना घर, जिस घर में उनकी माँ ने आत्महत्या करी थी, उस घर को बेचने का प्रस्ताव रखती है। लेकिन रोज परेशान होने की वजह से कोई जवाब नहीं देती। फिर अगले दिन रोज को हॉस्पिटल में उनका पुराना बॉयफ्रेंड जोएल मिलने आया है, जो कि एक पुलिस ऑफिसर है और उनका रोल कायल गार्नर ने निभाया है। लेकिन रोज अब उनमें इंटरेस्टेड नहीं है। फिर कार नाम का वही मरीज रोज को बताता है कि वह अब मरने वाली है। इससे रोज और भी परेशान हो जाती है। फिर वह आके चीफ डॉक्टर देसाई उसे एक हफ्ते की छुट्टी दे देते हैं। फिर वो अपने घर आकर अपने भतीजे के लिए गिफ्ट रैप करती है और सुबह अपने बहन के घर बर्थडे पार्टी में जाती है। और जब उनका भतीजा वो गिफ्ट खोलता है तब उसमें उसकी मरी हुई बिल्ली होती है। यह देखकर सब डर जाते हैं। तो वहाँ पर रोज को वह मुस्कुराती लड़की नजर आती है। उससे वह डर जाती है और कांच के मेज पर गिरकर जख्मी हो जाती है। अब उसे यह भ्रम और भी ज्यादा होने लगे हैं। फिर वो डॉक्टर मैंडलिस से मिलती है और हो रही परेशानी के बारे में बात करती है। अब उसका मंगेतर हो रही घटनाओं के कारण परेशान है और वो रोज पर ही चिल्ला देता है। अब रोज को हर जगह मुस्कुराती आकृति दिखाई देने लगी है। फिर अगले दिन वह उस प्रोफेसर के घर जाती है जिसने लोरा के सामने आत्महत्या की थी। तो उसके पत्नी से बात करते हुए पता चलता है कि उनके पति को भी मुस्कुराते चेहरे दिखते थे और डरावने भ्रम होते थे और एक शैतान उनके पति के शरीर पर कब्जे की कोशिश कर रहा था। और यह तब से शुरू हुआ था जब प्रोफेसर एक कॉन्फ्रेंस में गए थे और वहां पर उनके सामने एक औरत ने आत्महत्या करी थी। फिर रोज वहां से निकलकर पुराने बॉयफ्रेंड के घर आती है और उससे उन हत्याओं के बारे में जानकारी इकट्ठा करती है उससे पता चलता है कि ऐसे 20 केसेस हुए थे जिनमें से 19 लोगों ने आत्महत्या की थी और एक आदमी बच गया था क्योंकि उसने खून किया था और अब वह जेल में है। फिर रोज और उसका बॉयफ्रेंड जेल में जाकर उस आदमी से बात करते हैं तो वह आदमी बताता है कि ऐसे ही आत्महत्या की श्रृंखला पहले भी हो चुकी है और इससे बचने का एक ही रास्ता है, आप किसी दूसरे को मार दो और यह करते हुए वहाँ पर कोई होना चाहिए ताकि तुम्हारा श्राप उस आदमी में चला जाए। तो वह घर आती है तो उसे पता चलता है कि वह आज ही मरने वाली है और उसे यह डॉक्टर मैंडलिंग के छवि ने बताया है। तो वह एक चाकू लेकर हॉस्पिटल जाती है ताकि किसी को मार सके, लेकिन उसे रास्ते में भ्रम हो जाता है कि उसने किसी को मार दिया है। इससे वह और भी डर जाती है और फिर वह शाम तक उनके पुराने घर में आती है, क्योंकि उसे लगता है कि वह सबसे दूर रहेगी तो यह आत्महत्या की श्रृंखला उसके साथ ही समाप्त हो जाएगी। तो रात में शैतान उसे डराता है और आखिरकार उसके शरीर में प्रवेश करता है। तब तक जोएल भी वहां पहुंच जाता है। तो रोज जोएल की तरफ देखकर मुस्कुराती है और खुद को जलाकर आत्महत्या कर लेती है और मूवी वहीं पर समाप्त हो जाती है। अब मेरे Experience की बात करें तो वह अच्छा था, इसकी कहानी अच्छी थी, बस कहानी में उस शैतान के बारे में और बताया जाता तो अच्छा होता, जैसे कि वो कौन है और कहाँ से आए हैं। बाकी डायरेक्शन की बात करें तो वह अच्छा है, इसकी सिनेमेटोग्राफी बहुत ही बढ़िया है। वैसे डायरेक्टर ने इस मूवी का एनवायरनमेंट अच्छे से बिल्ड किया है, मतलब पहले सीन से ही हॉरर महसूस होता है। बाकी इसका हॉरर पूरी तरीके से जंप स्केयर पर आधारित है, तो इसके जंप स्केयर बहुत ही बढ़िया है, हमें डराने में कामयाब होते हैं। बाकी कलाकारों की परफॉर्मेंस की बात करें तो वह अच्छे है। तो आखिर में मैं बस इतना ही कहूँगा कि अगर आपको हॉरर मूवीज पसंद है और आपको डर नहीं लगता तो आप इस मूवी को ज़रूर देखें। तो अब इसकी अदर details के बारे में बात करते हैं। इस मूवी का रन टाइम एक घंटा और पचपन मिनट है। इसकी I M D B rating 6.6 out of 10 है और इसका रोटन टोमेटो स्कोर 80% है। इसकी बजट की बात करें तो वह था 70 मिलियन डॉलर और इस मूवी ने कमाए थे 260 मिलियन डॉलर्स। इसकी पेरेंटल गाइडेंस की बात करें तो इसमें कोई न्यूडिटी नहीं है और वायलेंस की बात करें तो इसमें खून खराबा दिखाए गए हैं। इसकी रेटिंग आर रेटेड है तो आप इसे परिवार के साथ नहीं देख सकते। और लैंग्वेज की बात करें तो यह मूवी इंग्लिश के साथ हिंदी में भी अवेलेबल है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने यह मूवी देखी है तो आप अपना Experience कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके अपना प्यार ज़रूर दिखाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.